हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं tarot with krishna में आज एक और सेशन, और आज का जो विषय है ये बड़ा बढ़िया है। यह है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, लोगों की आपके बारे में परसेप्शन और अकॉर्डिंगली आपका उनके लिए किस तरह से व्यवहार होना चाहिए, आप चीज़ों को कैसे ऑपरेट करेंगे, ये टैरो की गाइडेंस रहेगी जो मैं आज रीडिंग में आपको बताने वाला हूँ। आज की रीडिंग के लिए तीन पाइल्स को बनाया गया है। तीनों पाइल्स के जो सिंबॉलिक्स हैं आपकी स्क्रीन पर अब एक साथ दिखाए जा रहे हैं। पाइल नंबर वन का symbolic six of cups, pile number two six of pentacles, pile number three six of sword. तीन कार्ड्स टैरो डेक के आपके सामने आपकी स्क्रीन पर एक साथ शॉर्ट किए जा रहे हैं। जो आपको ज़्यादा अच्छा लगे उसे अपनी पाइल का सिंबॉलिक मान लीजिए और अकॉर्डिंगली आज की रीडिंग को देखिए, ये आपके साथ रेजोनेट भी करेगी। मैं आपको बता दूं कि ये जनरल रीडिंग है और टाइमलेस रीडिंग है। जनरल रीडिंग होने की वजह से ये 70 से 100% के बीच में आपसे रेजोनेट कर सकती है और टाइमलेस रीडिंग है तो जब आप इसको देख रहे हैं ये वहीं से आपके साथ रेजोनेट करना शुरू कर सकती है। हर बार की तरह इस बार भी टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पोस्ट कर दिया गया है ताकि आपको सुविधा हो जाए। अपनी पाइल की रीडिंग पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए टाइम स्टैम्प के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वीडियो आपका फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप डायरेक्टली अपनी पाइल की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। जो लोग मुझसे आज पहली बार जुड़े हैं उन सभी का मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती हैं। और मेरे रेगुलर व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल टैरो रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन के ऊपर ये नंबर जो आ रहा है इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल टैरो रीडिंग सेशन चाहिए या आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर है तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी पाइल में मिलते हैं। हेलो Pile number 1, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने Six of Cups को चूज़ किया था, मेरे बगल में उसकी फोटोग्राफ लगा दी गई है। चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग को और देखते हैं कि आपके लिए क्या टैरो से आता है, कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, लोगों की आपके बारे में परसेप्शन क्या है, लोग आपको किस तरह से जज करते हैं, है ना। कार्ड नंबर वन आपके लिए अपीयर हुआ है five of wands. Second position पर आपके लिए है queen of pentacles. Card number three आपके लिए है seven of cups. Fourth position पर एस ऑफ कप्स और आपके लिए लास्ट में जो सबसे अंतिम कार्ड अपीयर हुआ है यह है टू ऑफ सोर्ड। लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं इससे ज़्यादा <laughs> महत्वपूर्ण ये है जानना कि लोग आपको क्या शो आउट करते हैं। तो आपके लिए जो मेरे पास आ रहा है वो है कि लोग आपको जिस तरह से दिखाते हैं कि वे आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनकी एक्चुअल सोच उसके बिल्कुल उलट दिख रही है मुझे। और मुझे ये भी आ, इसमें आ रहा है कि ज़्यादातर मामलों में आपको ये एग्जैक्टली पता है कि लोग आपके बारे में सोचते कुछ और हैं, प्रिटेंड कुछ और करते हैं, और उनकी इस डिस्क्रिपेंसी या उनके इस विरोधाभास का आपको भान भी है, आप दुखी भी हो जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद आप कुछ करते नहीं हैं। आपकी अच्छाई यही इतनी सी है। आप उम्मीद करते हैं, चाहते हैं कि लोग आपके बारे में अच्छा सोचें। आप इस कल्पना के साथ में एक बार आगे बढ़ जाते हैं कि ठीक है, लोग मेरे बारे में जैसा भी सोचते हों, मुझे लगता है अच्छा सोचते होंगे। तो ये कल्पना आपके अपने लिए तो ठीक है, लेकिन इससे आपकी इमेज नहीं बन रही, आपका ऑरा क्रिएट नहीं हो रहा है। अगर आप देखें तो जैसे कई एक मामले ऐसे भी आपके जीवन के रहे हैं जहां पर आपको सीधे सीधे अपमान का सामना करना पड़ा या एक ऐसी परिस्थिति का सामना करना पड़ा जिसे हम अपमान में काउंट कर सकते हैं। डायरेक्टली अपमान नहीं किया गया, लेकिन इनडायरेक्ट अपमान आपका कर दिया गया। तो उस सारी चीज़ों से निकलना होगा। अब आपको अपने जीवन में थोड़ा और बेहतर पोजीशन पर आने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी जिस तरह से आप काम कर रहे हैं इस तरीके से तो वो पोजीशन बेहतर मिलेगी नहीं। आपको अपने पूरे वे ऑफ ऑपरेटिंग में चेंजेस करने पड़ेंगे। आप देखिए, आप अच्छे इंसान हो सकते हैं, लेकिन आपके सराउंडिंग में अच्छे लोग नहीं दिखते। इस वजह से आपको अपने व्यवहार में, अपने अपनी दिनचर्या में थोड़ा परिवर्तन करने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर मुझे आचार्य विराथु का एक वचन याद आता है। आचार्य विराथु को कोई नहीं जानते तो बता दूं, म्यांमार के बौद्ध धर्म के सबसे बड़े गुरु माने गए हैं, गुरु हैं, माने क्या गए हैं, वो हैं। और एक बार एक इंटरव्यू में उन्होंने किसी टॉपिक पर कहा था, कंट्रोवर्शियल टॉपिक था, मैं टॉपिक नहीं बताऊंगा, लेकिन उनकी बात में जो वैल्यू थी वो समझिए। उन्होंने कहा था कि आप अहिंसा के पुजारी हो सकते हैं, आप शांति प्रिय हो सकते हैं, आप दुनिया के सबसे बड़े शांति के मसीहा हो सकते हैं, लेकिन फिर भी आप एक पागल कुत्ते के बगल में नहीं सो सकते, क्योंकि उससे आपकी जान को खतरा है। तो आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं, या तो आप वहाँ से भाग जाएं या उस कुत्ते का कुछ वारा न्यारा कर दें। <laughs> तो खैर, तो आपको किसी का वारा न्यारा नहीं करना है। आपको मतलब सिर्फ ये तो एक कोट था जो याद आ गया, मैंने आपसे शेयर किया। आपको बस अपने तौर तरीके में थोड़े से परिवर्तन लाने की ज़रूरत है, और ये परिवर्तन नेसेसरी इसलिए हो गया है क्योंकि आपकी इमेज में वो इम्प्रूवमेंट दिख नहीं रहा, लोगों की सोच ही नहीं बदल रही है। कुछ एक मामलों में लोगों की सोच बदलती हुई दिखती है तो वो घूम फिर के फिर वापस वहीं चली जाती है। तो उसे बदलने की ज़रूरत है। अब उसे बदलने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले एक इनिशिएटिव लेना होगा। दो चीज़ें अपने दिमाग में एकदम फिक्स कर लीजिए और उन दो चीज़ों को एक अपना, जैसे कभी-कभी कहते हैं ना, उसूल बना लीजिए, पालन करिए, नियम बना लीजिए, रूल बना लीजिए। पहला रूल ये है कि आप सीक्रेट्स को सीक्रेट रखेंगे और बताएंगे नहीं, न मज़े लेने के लिए न इन्फॉर्मेशन देने के लिए। चुप रहिए, शांत रहिए, मत बताइए।
फंसे हैं, चार लोग हैं, आपके मित्र हैं या परिवार के सदस्य हैं या रिश्तेदार हैं, और वो किसी पॉइंट पर फंस गए हैं कि अरे यार वो पर्सन परेशान कर रहा है, वो पर्सन परेशान कर रही है, या उस पर्सन का कुछ हमें अगर पता चल जाता, या वो ऐसी है वैसी, या वो ऐसा है वैसा, उसके बारे में कुछ भी आपको ऐसा वैसा वाला पता भी है तो आप वहाँ नहीं बताइए, इग्नोर। आपसे पूछा जाए कि नहीं मेरे को ज़्यादा पता नहीं है, पहला काम, ठीक है। किसी भी रहस्य को जो किसी से भी जुड़ा हो, भले आपका दुश्मन क्यों ना हो, आप उसके रहस्य को जानकर अपने टैक्टिस, अपने तौर तरीके बना करके आप उसका कुछ कुछ भी करना चाहते हो, फायदा नुकसान या न्यूट्रल, वो आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन उसके रहस्यों को, उसके सीक्रेट्स को किसी थर्ड पर्सन को नहीं बताना है। बस ये पहला रूल अपना बना लीजिए। इस रूल को बनाने का बेनिफिट आपको मिल जाएगा, आपकी इमेज में इंप्रूवमेंट आ जाएगी, लोगों की सोच आपके बारे में आपको बदलनी है, ठीक है। और वो आप कह के नहीं बदल सकते कि सुनो मेरे बारे में ज़रा सोच चेंज करो। आपको कुछ चेंजेस अपने में करने होंगे, उसका रिफ्लेक्शन दू, दूसरे पर पड़ेगा और उधर से आ जाएगी। अब दूसरी चीज़ जिसका आपको सबसे विशेष ध्यान रखना है वो ये कि आप अपनी अवेलेबिलिटी को कम कर दीजिए। आप बड़ी जल्दी उपलब्ध हो जाते हैं। किसी ने हेल्प मांगी और आप मदद को तैयार। एक बड़ी सिचुएशन में हम फंसे हैं, क्या आप आ सकते हैं? हाँ जी, हमारा तो कोई काम धंधा है नहीं, हम तो बिल्कुल बेरोजगार टाइप के भभूति नारायण मिश्रा जैसे व्यक्ति हैं। भभूति नारायण मिश्रा कोई सचमुच का आदमी नहीं है, वो एक टीवी शो आता है ना भाभी जी घर पे, उसमें एक काल्पनिक पात्र है, तो किसी पर्सन से मत जोड़िएगा, वो है ना उसको क्या कहते हैं, वो कहते हैं नल्ला घूम रहा होता है <laughs> कोई काम धंधा नहीं। तो आप उस तरह मत दिखिए कि भाई मेरे पास कोई काम धाम नहीं है, I am available twenty four by seven, चौबीस घंटे सातों दिन मैं हाजिर हूँ। नहीं नहीं, जिन्न मत बन जाइए, ठीक। आपको क्या करना है, आपको सिचुएशन सुन लेनी है, समझ लेनी है और समय दे देना, ठीक है, इतना समय उतना समय। सडन की अवेलेबिलिटी आपकी इमेज को वैल्यू नहीं दे रही है। <clears throat> आप अच्छा, ये दो चीज़ें तो एकदम चाबी बना करके याद रखनी है, एकदम रूल बनाकर याद रखना है। अच्छा, इन दो चीज़ों के अलावा आप मल्टीपल चीज़ों को आसानी से मैनेज करना जानते हैं, आप बड़े काम के इंसान हैं, ठीक है। और चूंकि आप काम की इंसान हैं इसलिए कई बार लोग आपको यूज़ करते हैं लेकिन उसका फ़ायदा आपको नहीं मिलता, क्योंकि लोग आपको किस तरह यूज़ कर रहे हैं सोचिए ना, एक डोर की तरह से। दरवाजे की वैल्यू नहीं होती है, दरवाज़ा ओपन किया, अंदर गए, बाहर गए, मामला ख़त्म हो गया, लोग उसको वैल्यू नहीं देते हैं। तो अपने आप को वो डोर मत बनाइए जिस डोर से कोई भी पास ऑन हो जाए, कोई भी उसे इस्तेमाल कर ले। अपने आप को एक वैल्यूएबल पर्सन बनाने की ज़रूरत है। आप मल्टीपल चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। कोई पर्सन किसी सिचुएशन में फंसा हुआ है, फंसी हुई है, देखिए, शांति से देखिए, ये उसके जीवन का पैटर्न है। मैं इस चीज़ को कई बार बोला हूँ, मैंने कई बार कहा है कि अपने कुछ पुराने वीडियोस में कहा है कि हम कई बार इस दूसरों की मदद करके एक्चुअली उसका नुकसान कर देते हैं। और इसका मैं आपको स्पिरिचुअल पैटर्न बता देता हूँ, क्योंकि हो सकता है कि किस्मत में भगवान ने उसके लिखा हो कि इतनी मुश्किलों के बाद यहाँ से सक्सेस का पॉइंट आ जाएगा, और हमने बीच में मदद करके आगे के पूरे पैटर्न को तोड़ दिया, ख़त्म हो गया वो सारा, क्योंकि मुड़ गया ना मामला। वो जा उधर रहा था, हमने मोड़ इधर दिया मदद करके। अब इधर तो कुछ है ही नहीं, रास्ता तो वहीं पर था, ऊपर सक्सेस थी, सही रास्ते पर था, failure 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 success, लेकिन हमने मोड़ दिया। अब वो जो हमने मोड़ा मदद करके, वो हमारे मदद के द्वारा दी गई सक्सेस थी, तो उस सक्सेस पर आगे उसको सफलता नहीं मिल पाएगी, ऐसा भी हो सकता है। तो जब तक किसी पर्सन के लिए आप इंटेंशनली इस विचार में ना आ जाएं कि आपको एक्चुअली यहाँ पर उसकी हेल्प करनी है, because help की नीड बन गई है बुरी तरह से, तब तक रुकना है। दूसरे व्यक्ति आपके बारे में क्या सोचते हैं ये आप इमेजिन करना बंद कर दीजिए। कई बार ऐसा हो जाता है कि हम नहीं जानते, लेकिन हमसे एक टेलीपैथिक गलती हो जाती है। टेलीपैथिक, हम टेलीपैथी नहीं करते, हमें नहीं आता, हम सभी लोगों को टेलीपैथी नहीं आती है, लेकिन एक टेलीपैथिक गलती ज़रूर हम करते हैं। और वो गलती यह है कि हम सामने वाले के दिमाग में ये है क्या है उसको सोचना शुरू करते हैं कि यार ये इंसान ना हमको बेवकूफ़ समझ रहा होगा या ये हमको बेवकूफ़ समझ रही होगी। और अगर हम ये बार बार सोचें किसी पर्सन के बारे में, बार बार यही सोचें, तो वो एनर्जी वाइब्रेट होने लगेगी और वही एनर्जी हमसे निकलने लगेगी और उस पर्सन को कैच होने लगेगी। अपने आप होगा, ना हम करेंगे ना वो करेगा, ना वो कैच कर रहा ना हम भेज रहे, ये अपने आप होगा। और वो जो ऑटो कैचिंग होती चली जाएगी उसकी, उस कैचिंग से उसके दिमाग में ये अपने आप टेलीपैथिक भावना आ जाएगी कि आप बेवकूफ़ इंसान हैं। कभी कभी देखिए बस में, ट्रेन में सफ़र करते समय कोई कोई पर्सन हमें दिखाई देता है या कोई लड़की नज़र आ जाती है जिसको हमने अपनी ज़िंदगी में पहली बार देखा है, हम कभी नहीं देखे उसको, हमें पता भी नहीं है कौन है, हमें लेना देना भी नहीं है कौन है, हमें उससे बात भी नहीं करनी उस आदमी से या उस महिला से, लेकिन उसको देख करके पहली फीलिंग में आता है ये बुरा इंसान होगा या अच्छा इंसान होगा, होगा होगी जो भी है। हमें उसके कपड़ों से कोई लेना देना नहीं होता। कभी कभी बड़े सूटेड बूटेड लोग भी हमें दिखते हैं, बड़ा गंदा इंसान होगा, पता नहीं क्यों दिमाग में आता है वो, इसीलिए क्योंकि उसकी निगेटिव एनर्जी आ गई, निगेटिव एनर्जी हम तक आ गई, हमने सोचा बुरा इंसान, उसकी पॉजिटिव एनर्जी आ गई, भले उसके कपड़े धूल से सने हों, नहाया ना हो छः दिन से, लेकिन हमें लगेगा नहीं सोफिस्टिकेटेड अच्छा इंसान या अच्छी महिला। तो ये ऐसे ही काम करता है। तो टेलीपैथिक मैसेजेस नहीं देने हैं, इसको भी आपको रोकना है। तो दूसरे के दिमाग में आपके लिए क्या चल रहा है इसे नहीं सोचना है, और अगर आप सोचना बंद नहीं कर सकते तो पॉजिटिव सोचिए। जैसा कि हमारे पुराने महर्षियों ने, बड़े-बड़े गुरुओं ने, भगवान बुद्ध ने भी कहा है कि अच्छा सोचिए, हर एक के बारे में अच्छा सोचिए। जैसा सोच, भगवान बुद्ध ने तो सीधा कहा था ना कि तुम जैसा सोचते हो वैसे हो जाते हो। You are same person as per your thinking, जैसी आपकी थिंकिंग आप वैसे इंसान हैं। तो इस चीज़ को समझें। अब दूसरा क्या है, आगे आने वाले समय में आपके लिए एक प्रिकॉशन है, वो ये कि अगर आप किसी दुविधाजनक स्थिति में फंसते हैं लोगों को डील करते हुए, तो उस डीलिंग में आपको अपने स्वार्थ को सर्वोपरि रखना है। याद रखिएगा, अगर आप अपना स्वार्थ, स्वार्थ सर्वोपरि रखते हैं तो लोगों की परसेप्शन और लोगों की सोच आपके बारे में अच्छी आएगी। लेकिन अगर आप अपने स्वार्थ को ऊपर नहीं रखते हैं और दूसरों की मदद करने में अपना लगातार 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 का नुकसान करते जाते हैं, अपने कपड़े फड़वाते जाते हैं दूसरे को बचाने के लिए, तो फिर फटे हाल इंसान की तो कोई इज्जत करता नहीं है, सिंपल। तो इसलिए समझदार बनिए। चलिए, आज का हमारा ओरेकल डेक है गॉडेस गाइडेंस। देखते हैं कि देवियां आपके बारे में क्या राय देती हैं एडिशनली। बाकी रीडिंग तो कंप्लीट हो ही चुकी है लगभग। कार्ड नंबर वन पर आपके लिए सिलिस, सेकंड पोजीशन पर नेमेटोना, थर्ड नंबर पर क्वान यिन, फोर्थ पोजीशन पर आपके लिए देवी यमैन्या और लास्ट कार्ड आपके लिए है माता सरस्वती। माता सरस्वती ज्ञान की देवी कही गई हैं, प्रेम की देवी कही गई हैं। प्रेम के दो रूप हैं। प्रेम का एक अलग स्वरूप भी है जिसके देवी और देवता कामदेव और रति हैं, लेकिन ये जो प्रेम है ये निश्चल प्रेम है। हमें एक फूल से प्यार हो सकता है। अब हम एक फ्लावर से प्यार करें तो उसमें कामदेव की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वो महिला और पुरुष के बीच के संबंधों के देवी देवता हैं, वो अलग हैं। देवी सरस्वती का जो स्वरूप है वो अलग है। तो <clears throat> आपके लिए जिस तरह से देवी का, देवियों का यहाँ पर इंफॉर्मेशन आ रही है वो ये, सबसे पहले यमन्ना का और सिलिस का। आप कई बार कई नाकाम कोशिशें कर जाते हैं अपनी इमेज को बनाने की, और उस कोशिश में फेलियर होने पर आप अपने आप को कोसते भी हैं। आपको ये नहीं करना है, सबसे पहले तो ये समझें आप अपने। अब इसमें गलती कहाँ पर है, बनानी तो चाहिए, गलती यहाँ पर है जो कि नेमेटोना और कुआनियन बताती हैं कि गलती ये है कि आप परसेप्शन सामने वाले पर कर रहे हो। आप अपनी इमेज को बनाने की कोशिश जो कर रहे हैं वो सामने वाले के दिमाग पर बन जाए, छप जाए, इसकी कोशिश में ये नहीं करना। आपको बस अपने में चेंजेस करने की जरूरत है। सरस्वती कहती हैं कि तुम खुद में परिवर्तन करो और वो दिखेगा सबको और स्वीकार कर लिया जाएगा। वो दिखेगा और स्वीकार कर लिया जाएगा।
एक गुलाब का फूल है, एक कमल का फूल है, कमल के फूल को कमल होने की कोशिश नहीं करनी है दुनिया के लिए। कमल के फूल को इस चीज़ की कोशिश नहीं करनी कि दुनिया माने कि मैं कमल का फूल हूँ। अगर वो ये कोशिश में लग जाए कि दुनिया देखे कि मैं कमल का फूल हूँ, तो शायद वो कमल का फूल नहीं बन पाएगा। उसे बस खिल जाना है और दुनिया देख लेगी कि हाँ ये कमल का फूल खिल गया है। बस इतना ही करना है। तो स्वयं में चेंजेस करने हैं, स्वयं को साधना है, खुद को एक दिशा देनी है। और जब स्वयं को दिशा देंगे तो वो दिशा आपके अंदर एक ऐसे परिवर्तन को लेकर आएगी जो दूसरों को दिखेगा, एक रिदम बन जाएगा <clears throat> और लोगों की सोच, परसेप्शन आपके बारे में बदलेगी। अब सारी चीज़ें ख़त्म और आखिरी में आपके लिए कुआन यिन का एक और संदेश, वो ये कि दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, अच्छा वाला भी और बुरा वाला भी, ये ज़रूरत के मुताबिक ही दूसरों को बताना है, डिप्लोमेटिकली, जहाँ कहीं कोई फ़ायदा है मेरा, यूं ही नहीं बता देना है, ठीक है। बातों बातों में नहीं बताना कि अरे फला पर्सन की सोच मेरे बारे में ऐसी, मुझे पता है, कोई प्रूफ थोड़ी ना है, कोई डीड थोड़ी ना है। लेकिन आपने दूसरे पर्सन को गैर ज़रूरत पर अगर बताया तो बताया तो ये नहीं बताया कि उसकी सोच आपके बारे में क्या है, बल्कि आपने ये बताया कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं कि वो आपके बारे में क्या सोचता है या क्या सोचती है। तो आप अपनी परसेप्शन बता रहे हैं उसको, आप अपनी गहराई वाली जानकारी दे दे रहे हैं, यानी कि अब आपने अपनी इमेज उसके दिमाग में वो प्रोजेक्ट करनी शुरू कर दी जो उसने पॉजिटिव या नेगेटिव कैच कर ली। तो ये नहीं करना है, बस इतना ध्यान रखिए और कुछ नहीं, बाकी चीज़ें ठीक। आज की रीडिंग कंप्लीट। Pile नंबर वन, आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello pile number two, आप सबका स्वागत है आपके रीडिंग में। आपने Six of Pentacles को चूज़ किया था, मेरे बगल में लगा दिया गया है। चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग और देखते हैं कि आपके लिए क्या आता है आज, कि आपके बारे में लोग क्या सोचते हैं, लोगों की परसेप्शन, थिंकिंग आपके बारे में क्या है। कार्ड नंबर वन आपके लिए है king of cups. Second position पर आपके लिए six of cups. Card number three आपके लिए two of wands. Fourth position पर एट ऑफ कप्स और लास्ट कार्ड आपके लिए अपेयर हुआ है स्ट्रेंथ। तो पांच कार्ड आपके लिए आ गए हैं ट्रेडिशनल टैरो डेक राइडर वेट से। और <clears throat> लोगों की सोच आपके बारे में क्या है, अगर इसे एक ग्लांस में कहा जाए तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। लोगों की सोच एक चीज़ पर रुक नहीं रही। लोग आपके बारे में अच्छा सोचते हैं, लोग आपको मददगार समझते हैं, लोग आपको सेल्फिश समझते हैं, लोग आपको भटका हुआ इंसान भी समझते हैं, लोग आपको समझते हैं कि आप अपने पथ पर सही तरीके से नहीं चल रहे हो, लोग आपको एक कॉम्प्लेक्स पर्सनालिटी समझने लगे हैं। इस सारी चीज़ों की जो वजह है वो आपके अपने बिहेवियर्स हैं। आप लोगों को जो शो आउट कर रहे हैं वो चीज़ लोग उसी तरह कैच कर रहे हैं जिस तरह आप शो आउट कर रहे हैं। जैसे अब आपके जीवन की थोड़ी बातें करते हैं, आप एक निर्णय के साथ लंबे समय तक बंधे नहीं रह पाते तो लोग आपके ऊपर उतना भरोसा नहीं करते। आप कभी-कभी किसी चीज़ में जिद ठान लेते हैं तो गलत ही क्यों ना हो जाए, उस जिद में लगे रहते हैं तो लोग आपको एक जिद्दी और बेपरवाह इंसान भी मानने लगे हैं। आप कई बार ऐसे सिचुएशंस में लोगों की मदद करने के लिए आगे आ जाते हैं जहां उन्हें उम्मीद नहीं थी, तो लोग आपको अच्छा इंसान भी समझते हैं। कई बार कई सिचुएशन में आप जानते हैं कि सामने वाला पर्सन आपको बेतरतीब यूज कर रहा है, आप इस्तेमाल हो रहे हैं, आप यूज़ हो जाते हैं बिना उसे इस चीज़ की परवाह या उस चीज़ की जानकारी हुए बिना, जानकारी नहीं होने देते कि आपको ये समझ में आ रहा है, तो लोग आपको एक अच्छा रहमदिल इंसान भी मानते हैं। कभी-कभी आप किसी-किसी ऐसे सिचुएशन में जहां उन्हें उम्मीद होती है कि आप बिना वजह भी मदद कर देंगे, आप चुपचाप बैठ के तमाशा देख लेते हैं, तो लोग इस बारे में थोड़ा सा नकारात्मक भी हो जाते हैं। तो मल्टीपल पर्सनैलिटी आपकी लोगों की बनी है। अब ये ऐसा नहीं कि एक इंसान की आपके बारे में इस तरह की मल्टीपल पर्सनालिटी बन गई है, अलग-अलग लोगों की नज़र में आप अलग-अलग तरीके के इंसान हैं। मतलब अगर वो दस लोगों को इकट्ठा कर दिया जाए और उनको बोला जाए कि भाई आपके बारे में एक-एक लाइन लिखें, तो दस की दसों लाइनें अलग होंगी। प्रॉब्लम यह है कि इस चीज़ को आप समझ भी रहे हैं या रही हैं पिछले लंबे समय से, लेकिन अपने मस्तिष्क को संतुलित नहीं कर पा रही हैं और आपकी अपने अंदर एक स्ट्रगल दिखती है। उस स्ट्रगल के साथ आप अपने आप को आगे बढ़ने पर मजबूर कर रही हैं और आप चीज़ों को सुधारने की कोशिश करने की बजाय उस स्ट्रगल में इन्वॉल्व हो रहे हैं। संघर्ष अंदर ही अंदर लगातार चल रहा है, लेकिन चीज़ें सुधार में आ नहीं रही। दो तीन चीज़ें आपको ठीक करनी है। लोगों की सोच में प्रॉब्लम नहीं है, लोग आपको एक बुरा इंसान नहीं मान रहे, आपको एक ऐसा इंसान भी नहीं मान रहे जिससे वे नफरत करें या जिससे सावधान रहें, लेकिन लोग आपकी वैल्यू को वैल्यूएबल नहीं मान रहे। जानते हैं कि आप वैल्यूएबल पर्सन हैं, ऐसा नहीं कि नहीं जानते, लेकिन उस वैल्यूएबल पर्सनालिटी की वैल्यू नहीं कर रहे। तो इस चीज़ के लिए आपको थोड़ा सा अपने अंदर परिवर्तन लाना होगा। सबसे पहली एक परिवर्तन लाइए जो आपको आगे लाइफ टाइम अपने अंदर बनाकर रखनी होगी, वो ये है कि एक बार में एक काम करिए और एक काम को हाथ में ले लीजिए तो उसे जब तक पूरा ना कर लीजिए तब तक दूसरे पर मत जाइए। बीच के डिस्ट्रैक्शन को हटा दीजिए। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आपने सोचा कि आज मुझे फला सब्जेक्ट को पढ़ना है एक घंटे, तो फला सब्जेक्ट का एक घंटा पूरा होने से पहले दूसरी तरफ मत भाग जाइए।
उसी सब्जेक्ट में सप्लीमेंट्स पर मत चले जाइए। आपने जो प्लानिंग करी थी उसी प्लानिंग पर रहिए। ये एक एग्जाम्पल है आपके लिए। अगर आप गृहिणी हैं, खाना बना रही हैं, आपने सोचा कि आज इवनिंग में, ऐसा होता है ना, सुबह सुबह नाश्ता करते समय ही कई महिलाएं होती हैं, मोस्टली शाम की प्लानिंग बना लेती हैं, आज शाम को मैं फला चीज़ बनाऊंगी। तो ये ये जो मैं बता रहा हूँ ना, देखिए इससे क्या होगा कि सिचुएशन को मैनेज करना है। ये जो आपके अंदर भटकाव आता है उस भटकाव को रोकेंगे कैसे? अभी मैं आपसे कहूँ कि भटकिए मत, एक बार में एक टारगेट बनाइए, जब तक अचीव मत कर लीजिए दूसरे पर मत जाइए। आप कहेंगे हाँ जी बहुत बढ़िया, बिल्कुल हम तो यही हर बार प्लान करते हैं, हम तो इतना दिन से यही सोच रहे हैं, लेकिन ये हो नहीं पा रहा। तो वो भी दिख रहा है कि हो नहीं पा रहा। अब उसे मैनेज कैसे करें? छोटी छोटी एक्सरसाइजेस, ठीक है। जैसे मैंने पढ़ने का एक एग्जाम्पल दिया, ऐसे छोटे छोटे एग्जाम्पल्स के साथ में आपको अपने को इंटरकनेक्ट करना है, ठीक। और उस चीज़ पे जो सोचा गया था उसी को करना है, बिना बीच में भटकाव लाए हुए, तो आदत में आ जाएगा। अब आपने शाम की प्लानिंग कर ली तो अब उसी पर कायम रहिए, बीच में भटकाव मत लाइए। अब आपने सोचा अभी शाम को हमको सिर्फ आलू की सब्जी बनानी है, दोपहर होते होते आपका दिमाग पनीर पे चला गया, तो अब पनीर अगले दिन या किसी और दिन जाएगा, आज जो सोचा था उसी पर कायम रहिए। अपने प्लान्स, अपने आइडियाज़, अपने टारगेट्स दूसरे लोगों के साथ बिल्कुल शेयर मत करिए। अगर आपने शेयर किया तो वो वाली प्रॉब्लम शुरू होगी जो आपने हमेशा फेस करी है। एक बार शेयर कर दें तो अपने आप में प्रेशर बन जाता है कि हमने तो फला चीज़ को बोल दिया, अब हम इस चीज़ से पीछे कैसे हट जाएं। पीछे हटना नहीं है, लेकिन उस प्रेशर को भी नहीं लाना है। आप एक भले व्यक्ति हैं, अच्छे व्यक्ति हैं और लोग आपके बारे में सीधा सोचना चाहते हैं। सीधा लोग लोग आपके बारे में ना घुमावदार थिंकिंग नहीं रखना चाहते, नहीं रखते हैं। इसलिए आप मल्टीपल पर्सनालिटीज़ में रिफ्लेक्ट हो रहे हैं अलग अलग लोगों पर। यही बंद करना है। चीज़ों को सीधा कर दीजिए, स्ट्रीमलाइन कर दीजिए, और चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो करके फिर आपकी पर्सनालिटी में इम्प्रूवमेंट भी ले आएंगी और लोगों की थिंकिंग आपके बारे में पॉजिटिव और अच्छी हो जाएगी। लेकिन अब यहाँ एक चीज़ को और ध्यान रखना है, वो ये कि पहला काम आपको यूज़ नहीं होना है। अगर कोई आपको यूज़ करने की कोशिश करे और आप उसकी मदद करना चाहते हैं तो उसको बता दें कि देखो मैं इस मामले में आपकी हेल्प कर दूंगा या कर दूंगी, लेकिन ज़रा मैनर में, क्योंकि जब लोग हमें यूज़ करने की कोशिश करते हैं तो शातिराना अंदाज होता है और उनके उसी प्रॉब्लम यूज़ होने में नहीं है, मदद में तो हम फिर भी मदद कर देंगे। प्रॉब्लम है कि वो जब ट्रिक्स लगाकर काम कर रहे होते हैं तो वो नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है और वो नकारात्मक ऊर्जा हमें दुख देती है। तो उसको बता दीजिए कि इसमें ट्रिकी होने की ज़रूरत नहीं, आप मुझसे सीधा बोलिए भाई फला चीज़ में मदद चाहिए, मैं मदद कर दूंगा।
इसमें इतना ट्रिक लगाने, तिगड़म लगाने की क्या ज़रूरत है, हटाइए सारे तिगड़म बीच से, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाइए इस चीज़ में। दूसरा, आप कई बार कुछ एक ऐसे मामले जहां पर सिचुएशन को लंबा खींचने के लिए या सिचुएशन लंबी खिंच जाए तो उसमें आपका जोर नहीं रहता, आप मजबूर हो जाते हैं। तो उस वाले मामले में आपको ना तो किसी व्यक्ति को ये बताना है कि भाई मैंने फला काम हाथ में लिया था और ये काम खिंच गया है, अब कोई बात नहीं, देखा जाएगा, तो ज़रा कैजुअल मत होइए। मैं इस काम को एंड तक करूँगा, छोड़ूंगा नहीं, शेखी मत बघारिए, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू मत बनिए, थोड़ा सा मैनेजेबल रहिए। कुछ चीज़ें लोग देख लेंगे, ठीक है, कुछ चीज़ों को लोग ऑब्जर्व कर लेंगे, तो उनके ऑब्जर्वेशन स्किल पर चीज़ों को छोड़ दीजिए और आप अपने अंदर एक अच्छे व्यापक बदलाव को देखेंगे और लोगों का आपके बारे में जो बिहेवियर है वो जब परिवर्तित होगा तो उनसे आने वाली ऊर्जा, जिसमें आपको कभी-कभी नकारात्मकता महसूस हो जाती है, फील में आ जाता है, आपके अपने आप आ जाता है। आप जानते हैं ये व्यक्ति मेरी रिस्पेक्ट कर रहा है या कर रही है, लेकिन उसके मन में मेरे लिए थोड़ा सा निगेटिविटी भी बनी हुई है और ये फीलिंग में आती है क्योंकि उसकी ऊर्जा वैसी आ रही होती है, तो वो चेंज होकर सही हो जाएगी। आज की हमारी ओरेकल डेक गॉडेस गाइडेंस, देवियों के संदेश या देवियों की राय आपके लिए गाइडेंस क्या है देखते हैं। कार्ड नंबर वन आपके लिए मेरे पास माट देवी हैं ये। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए ग्वेनवेर, थर्ड नंबर पर आइसिस, आइसिस प्रेम की देवी मानी जाती हैं, सेडना नंबर फोर, और लास्ट कार्ड आपके लिए है ब्राइट। देखिए मेरे पास पांचवें नंबर पर आया था स्ट्रेंथ का कार्ड, जो कहता है कि अगर आप गूगल भी करोगे तो इसकी सिंपल मीनिंग है कि सिचुएशन स्ट्रगलिंग है, हार मत मानो, पीछे मत हटो। ब्राइट देवी हैं जो सीधा संदेश देती हैं, कहते हैं कि यहाँ से वापस मत आना, अब आगे बढ़ जाओ। <laughs> तो पांचवें नंबर के दोनों कार्ड्स की सेम मीनिंग आ रही है। खैर अच्छा, अब दो तीन चीज़ें आपको समझनी है। लोगों वाला मैटर साइड करिए, अब अपने जीवन पर आ जाइए, ठीक, अपने बारे में आइए, क्योंकि देवियाँ चाहती हैं कि आप अपने बारे में समझें। बीते हुए काल में जो बीत गया समय, उसमें आपने क्या किया था, अच्छा और बुरा दोनों की परवाह ज़्यादा नहीं करनी है, ठीक है। अगर उसकी परवाह आप ज़्यादा नहीं करते हैं तो आपके लिए एक नया डोर ओपन हो जाता है, जो अकॉर्डिंग टू द सेटना इन्फिनिटी का द्वार खुलता है। लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ों को और समझना है, वो ये कि आप स्वयं को धोखा ना दें। कभी-कभी ना हम खुद को बहला लेते हैं, तो अपने आप को नहीं बहलाना है, अपने आप को सांत्वना नहीं देनी है, अपने आप को नॉर्मल, न्यूट्रल और एज इट इज़ रखने की ज़रूरत है। जब आप स्वयं को एज इट इज़ रखते हैं तो आप अपने अंदर एक सच्चाई की लौ महसूस करते हैं। आपके अंदर जो सच्चाई की लौ होती है वो सच्चाई की लौ आपके जीवन में आपको आगे का पथ प्रदर्शित करने के लिए आ जाती है। अगर आप पीछे के मार्ग को या पीछे की सिचुएशंस को छोड़ देते हैं, लेट गो कर देते हैं, और एक बार जब आप पथ पर आगे बढ़ जाते हैं अपने अंदर की सत्यता के साथ में, आप जानते हैं मैं कितना अच्छा कितना बुरा हूँ, आपको पता है कि मैं कैसी इंसान हूँ, तो जब आप अपनी सच्चाई के साथ में आगे बढ़ती हैं या बढ़ते हैं तो उस समय आपके लिए अब सच्चाई के साथ आगे बढ़ने में कंडीशन अप्लाइड है। कंडीशन क्या है? पास्ट की सिचुएशंस जो भी आपके जीवन में रही उसको लेट गो कर दीजिए, छोड़ दीजिए, जाने दीजिए। यही चीज़ सिक्स ऑफ द कप्स भी यहाँ पर बता रहा था, लेकिन उसके आगे की इंफॉर्मेशन ये थोड़ा सा दे नहीं रहा था, इसलिए अब चूंकि ये जनरल रीडिंग है और इसमें ओरेकल कार्ड्स आएंगे तो अब यहाँ इंटरप्रेट हो रहा है सिक्स ऑफ द कप्स और सेडना का। तो इस इंटरप्रिटेशन की जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग पास्ट की चीज़ों को कंपेयर नहीं करना वर्तमान से, उसे छोड़ दीजिए, लेट गो करिए। जब लेट गो करेंगे तो आपके अंदर की जो ट्रू इमेज है, ट्रू, ट्रूनेस है आपके अंदर की, उसे हम कहते हैं ना सत्यता की लौ, ठीक है, या फ्लेम ऑफ द ट्रुथ, वो फ्लेम ऑफ द ट्रुथ आपको लेकर आगे बढ़ेगा और एक अनंत के दरवाजे खोलेंगे, खुलेंगे जहां आप स्वयं को एक नए व्यक्तित्व में ढला हुआ न सिर्फ पाएंगे बल्कि आप अपने जीवन में और ज़्यादा बेहतर चीज़ें करने के लिए इनर मोटिवेट हो जाएंगे, अंदर से मोटिवेशन भी मिल जाएगी और सराउंडिंग में बाहर की चीज़ें आपके लिए बिल्कुल बाहें पसारे स्वागत करने को तैयार होंगी। तो दैट मीन्स आपके जीवन में आने वाले समय में चीज़ें और बेहतर होंगी और आप अपने जीवन को और बेहतर तरीके से मैनेज कर पाएंगे और उन चीज़ों को हासिल कर पाएंगे जो करना चाहते हैं। लेकिन इम्पॉर्टेंट काम क्या रखना है याद, कि जो टारगेट बनाया उसे अचीव करने तक पीछे मत हटिए, बीच के भटकाव को छोड़ दीजिए। बीच में भटकाव आता है, इस मामले को हम नोट करते हैं और इस पर बाद में विचार किया जाएगा। एकदम महाराजा की तरह से, जैसे पुराने ज़माने में राजा रानी होते थे ना, कोई उनके महल में आया और उसने कहा महाराज फला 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 चीज़ कर दीजिए, तो कहते अच्छा ठीक है, इसे नोट कर लीजिए, इस पर हम विचार करेंगे। भले उस समय राजा को वो सही लग रहा हो, एकदम एक्यूरेट लग रहा होता हो, फिर भी कहते थे हम विचार करेंगे। और विचार करने के बाद वो एनालाइज करते थे कि इसका अप डाउन क्या है, नफ़ा नुकसान कितना है, और फिर उस आइडिया को लागू करते थे। ठीक है, या ये जो नया आइडिया है ये किसी पुराने से कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं कर रहा, मेरी पुरानी योजना में गड़बड़ी तो नहीं कर देगा।
अब जैसे <clears throat> मान लीजिए राजा एक नहर बनवा रहा हो और किसी ने कहा महाराज हमें एक बांध बना देना चाहिए, राजा ने कहा हाँ ठीक है बहुत बढ़िया बना दो, तो फिर वो जो नहर बन रही थी उसका क्या करोगे? फिर तो लोग कहेंगे ये पागल है क्या, ये राजा है, ये ये तो नहर बनवा रहा था फिर बांध बनवा दिया, पानी रोक दिया। तो समझना, समझने के लिए समय चाहिए, ऑब्जर्व करिए और फिर फैसला करिए। तो ये करिएगा, जब बीच में भटकाव आए अपने टारगेट को अचीव करते हुए तो उस भटकाव को पोस्टपोन करिए, बाद में देखेंगे। फिलहाल पाइल नंबर टू आपकी रीडिंग यहीं कंप्लीट हो चुकी है। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello pile number three, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने Six of Swords को चूज़ किया था, मेरे बगल में सिक्स ऑफ द सोर्ड्स लगा दिया गया है। चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और देखते हैं आपके लिए आज टैरो क्या बताते हैं कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या राय रखते हैं। कार्ड नंबर वन आपके लिए है three of pentacles, second position पर two of sword, card number three the high priestess, card number four आपके लिए है पेज ऑफ कप्स और आपके लिए लास्ट कार्ड अपीयर हुआ है the fool. Tarot card में दो कार्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट और बड़े पावरफुल माने जाते हैं, the fool और the high priestess. The fool अपने आप में इतना महत्वपूर्ण है कि मेजर आर्केना में जो 22 कार्ड हैं, the fool zero number पर है, इसके बाद 21 कार्ड्स हैं, तो बाकी के 21 कार्ड्स the fool की ही जर्नी माने जाते हैं कि उसकी ही यात्रा के पथ हैं और हर एक मील के पत्थर पर एक कार्ड है। जब the fool अपनी यात्रा में आगे बढ़ता है, चीज़ों को अलग ढंग से समझना शुरू करता है, अपनी एबिलिटीज़ को इन्हेंस करता है तो the magician हो जाता है। जब स्पिरिचुअलिटी में चला जाता है तो हाई प्रीस्टेस हो जाता है और फेमिनिन एनर्जी को यूज़ करना शुरू करता है तो द एम्प्रेस बनता है। तो ऐसे चेंजेस आते चले जाते हैं। अब आपके लिए क्या है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, लोगों की थिंकिंग क्या है। देखिए, लोगों की थिंकिंग में व्यापक परिवर्तन आए हैं। हालांकि लोग अभी भी आपके ऊपर पूरी तरह भरोसा करने में हिचक रहे हैं, लेकिन एक निगेटिव से पॉजिटिविटी की ओर आया है मामला। लोगों की सोच में बहुत बदलाव आया है। बीच में तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी और अच्छी चीज़ें आ गई थी, लेकिन आपकी जल्दबाजी सिचुएशन को ख़राब करती है और आप अपनी वैल्यू और इमेज को दिखाने और बनाने के चक्कर में कई बार मात खा जाते हैं। लोग आपको जिस तरह से गाइड कर देते हैं, आप उसी गाइडेंस के अकॉर्डिंग मुड़ भी जाते हैं। कभी-कभी ये भी आपकी इमेज को डैमेज कर रही है। अदरवाइज़ लोगों की जो सोच आपके बारे में है वो मुझे पॉजिटिव दिखती है, नेगेटिव नहीं दिखती। लोग आपके बारे में अच्छा सोचते हैं, लोग आपको एक बेहतर और दयालु पर्सन इंसान मानते हैं। लोग आपको अप्रिशिएट और एडमायर भी करते हैं, लेकिन लोग कभी-कभी आपके एक हरफन मौला स्वभाव से थोड़ा सा घबराते भी हैं। अब वो हरफन मौला स्वभाव या एक ऐसा स्वभाव जिसको हम नॉन प्रेडिक्ट अनप्रेडिक्टेबल कहेंगे, कि जिसको हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि अब आप कब क्या करेंगे, ये नॉर्मली सब में होता है थोड़ा थोड़ा। तो इस चीज़ को भी मुझे दिख रहा है जो आ रहा है इंटरप्रिटेशन में कि लोग उसको भी समझते हैं और ज़्यादा वैल्यू नहीं देते, ज़्यादा उससे परेशानी नहीं है। आपको कुछ चीज़ें ठीक करनी है। सबसे पहला, आप दूसरों पर बहुत जल्दी भरोसा करते हैं, उस चीज़ को ठीक कर लीजिए, इतना जल्दी मत करिए, रुकिए, इंतजार करिए, इत्मीनान रखिए। आप अपनी कमियां लोगों को बता देते हो, वो भी नहीं करना है, उसको रोक दीजिए। <laughs> कभी-कभी सिचुएशन में फ्लो आ जाता है जो दिख रहा है मुझे, और उस फ्लो में सामने वाले ने अपनी दो कमियां बताई तो आप अपनी चार भी बता देते हैं। आपको ये नहीं करना, उसने बताई सुनिए, हाँ हाँ हूँ हूँ कर लीजिए, ज़रूरत पड़े तो सिंपैथी दे दीजिए और आगे बढ़िए लाइफ में। कन्वर्सेशन, बातचीत के दौरान आप कई बार फेलियर का सामना कर जाते हैं, जहां हेजिटेशन, घबराहट, डर और कन्वर्सेशन ख़त्म होने के बाद, बातचीत ख़त्म होने के बाद ये रियलाइज़ होना कि मैंने तो अपने बारे में सब कुछ बता दिया भी शामिल है। इस चीज़ को मैनेज कैसे करेंगे? कन्वर्सेशन के बारे में मैंने कहीं पढ़ा था तो उसमें बड़ी बढ़िया बात लिखी थी। उसमें लिखा था कि हम सुनते नहीं हैं सामने वाला क्या कह रहा है, हम तो वेट करते हैं कि ये कब चुप हो और हम बोलना शुरू करें। तो उसके रुकने का इंतज़ार मत करिए, वो, वो बोल रही है या बोल रहा है, उसके बोलने को सुनिए और सुनकर उसमें रस लीजिए, आनंद लीजिए, एंजॉय करिए सुन करके। तब आप उसकी बातों को सुनकर समझ भी पाएंगे, बॉडी लैंग्वेज में आपके सही रेस्पॉन्स भी आएगा, क्योंकि एक अच्छी बातचीत में बॉडी लैंग्वेज का हमारे अप्रॉक्सीमेटली लगभग 55 से 60% योगदान हमारी बॉडी लैंग्वेज का होता है। अगर कोई हमसे बात कर रहा है और हम मुंह उधर कर लें तो इसका मतलब हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, उसे पता है हम नहीं सुन रहे हैं, ठीक है। मुस्कुरा कर सुने तो उसे लगता है कि हम सारी बातों को कैच कर रहे हैं। तो मुस्कुराइए, सुनिए, ज़रूरत पड़े तो सिंपैथी दीजिए, ज़रूरत पड़े तो एक दो लाइन के ज्ञान दे दीजिए, लेकिन बड़े डीप नॉलेज वाली ज्ञान ज्ञान गंगा नहीं देनी है। गहराई में स्टेप बाय स्टेप नहीं समझाना है, वो इसलिए क्योंकि सामने वाले ने पूछा नहीं है। याद आया? सिचुएशन में कोई फंसा तो एक नॉर्मल ह्यूमन नेचर है कि हम बोल देते हैं, चोट लग जाए किसी को, अरे ठंडे पानी से धुल लो, खून निकल रहा बर्फ रगड़ लो, ये हमारे मुंह से अचानक निकलता है, हम इसमें रजिस्ट नहीं कर सकते, तो रजिस्ट करना भी नहीं है।
लेकिन अब उसको प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट की जानकारी देना कि पहले बर्फ़ रगड़ो, फिर इस पर एंटीसेप्टिक लगाओ, फिर इस पर फलाना मेडिसिन लगाओ, फलाना पट्टी लेकर आओ, इतना ज्ञान नहीं देना उसे। और फला मेडिकल स्टोर से ही लाना, दूसरे से मत लाना, ये ज्ञान नहीं देना। ठीक, आपने एक सिंपल इनिशिएटिव स्टेज एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, चोट लगी, आपने बोला बर्फ़ रगड़ दो, बस हो गया मामला ख़त्म। तो किसी ने प्रॉब्लम बताई, आपने एक लाइन का आंसर दे दिया, अरे यार इसको थोड़ा सा इस तरह से हैंडल कर लो, बस हो गया ख़त्म। उसको डीप जानकारी नहीं देनी। क्यों? क्योंकि वो डीप नॉलेज जब आप दूसरे को देते हैं तो वो पर्सन पहले तो आपके बताए आइडिया पर काम नहीं करता या काम नहीं करती, लेकिन आपके आइडियाज़ के फेलियर के बारे में ज़रूर सोच लेता है, तो फिर इमेज तो गिरी, तो इसलिए नहीं देना। अब मैंने जैसा कहा कि दूसरों पर भरोसा करने में कंजूसी करिए, इसका मतलब ये नहीं मैंने कहा कि किसी को किसी के साथ इंटरकनेक्ट हुए तो उसको बोले नहीं मेरे को तुम पे भरोसा नहीं, ये सब ज्ञान नहीं देना है। आप रुकें, इंतजार करें, सामने वाले को जैसे आप उसको कैसे करना है इसको उल्टा करते हैं तो आप समझ जाएंगे। दूसरा पर्सन आप पर भरोसा कर रहा है या नहीं ये आपको एग्जैक्टली पता चल जाता है, और उसने भरोसा कब से करना शुरू किया ये भी आपको समझ में आ जाता है। तो बिल्कुल ऐसे सामने वाले को भी पता चल जाता है कि आपने भरोसा किया या नहीं, कब से शुरू कर रहे हैं ये भी। और आप जल्दी भरोसा करते तो उसे ये भी पता चल जाता है कि इसने जल्दी बिलीव कर लिया मेरे पे, इमेज नहीं बन रही है, इसको ठीक करिए। दूसरा, इसके बाद अगली चीज़, अगली चीज़ में यह है <clears throat> कि लोग जब आपको ज्ञान देते हैं, आइडियाज़ देते हैं, तो आप एक्साइटमेंट में भी आ जाते हैं कभी-कभी। एक्साइटमेंट में नहीं आना है, सुनिए, परसेप्शन को समझिए, उनके कहने के मर्म को समझिए और ठीक है मैं इस पर सोचूंगी, विचार करूंगा और आगे बढ़ जाइए लाइफ में। ज़्यादा डीप इंटरेस्ट नहीं दिखाना है, या अगर गलती से आपने डीप इंटरेस्ट दिखा दिया तो उनकी बातों को अक्षरशः नहीं मानना है, क्योंकि अक्षरशः मान करके word to word, word by word मान करके आपने नुकसान तो उठाया ही है, तो उस चीज़ को अब रोकना है। आज की हमारी ओरेकल डेक है गॉडेस गाइडेंस। देखते हैं देवियां आपके बारे में क्या बताती हैं। देखिए, लोगों के परसेप्शन आपके बारे में अगर आपको बदलना है, लोगों की सोच आपके बारे में अच्छी है, बुरी नहीं है, <clears throat> लेकिन लोग आपके ऊपर उस तरह से भरोसा नहीं कर रहे हैं और लोग <clears throat> आपके बारे में जो सोच है उसमें कंटिन्यूटी नहीं ला रहे हैं, चेंज कर रहे हैं, तो इस चीज़ को थोड़ा थामने की ज़रूरत है। आज की हमारी ओरेकल्स में पहले कार्ड हैं फ्रेया, सेकंड पोजीशन पर आपके लिए माता लक्ष्मी, कार्ड नंबर थ्री आपके लिए हैं देवी बास्ट, और फोर्थ पोजीशन पर आपके लिए डमारा, और लास्ट कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है देवी साई। साई के नाम में जी साइलेंट है, फ्रेया के नाम में जे साइलेंट है। <laughs> अच्छा जी, तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन आती है साई से, जो कहती हैं आने वाले भविष्य की अपनी योजनाओं को गुप्त रखो, लोगों से ज़्यादा मत कहो और लोगों को अगर बताते भी हो तो सिर्फ उतना बताओ जितना उनके लिए जानना ज़रूरी है, सब कुछ मत बता दो, रोको। दूसरे, माता लक्ष्मी कहती हैं कि अगर आप नहीं, माता लक्ष्मी का नहीं, पहले फ्रेया का। फ्रेया कहती हैं कि आप अपने जीवन में कई बार सिचुएशनली दब जाते हैं, दब्बू हो जाते हैं, हेजिटेट हो जाते हैं, वहाँ आपको थोड़ा सा उभर के आना चाहिए। अब माता लक्ष्मी कहती हैं कि अगर तुम थोड़ा सा उभर कर आते हो और चीज़ों को वाइडली लेने की कोशिश करते हो और थोड़ा सा रिस्क लेने की मेंटेलिटी में आते हो तो तुम्हारे जीवन में खिलेंगी कलियां प्यार की। और प्यार की कलियां जब माता लक्ष्मी कहती हैं तो वो धन की कलियां हैं, ठीक है। यहाँ प्यार वाला मामला मतलब माता लक्ष्मी के लिए धन प्यार है, ठीक। तो खिलेंगी कलियां प्यार की, यही लाइन आ रही है फिर से, लेकिन इंटरप्रिटेशन में ये इन्फॉर्मेशन सीधी आई है कि प्यार का मतलब यहाँ धन है, धन बहुत बड़ा प्यार है। <laughs> स्टैनली हो का कहना था कि प्रसन्नता, प्रसन्नता की परिभाषा स्टैनली हो मकाऊ के बिजनेसमैन है, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि जब पैसा आता है तब खुशी आती है, पैसे के आने से खुशियां बढ़ती चली जाती हैं। रिपोर्टर ने कहा कि नहीं सर ऐसा नहीं है, आ, पैसा खुशियां नहीं देता। उन्होंने कहा अपनी प्रॉपर्टी मेरे नाम पर कर दो, सारी की सारी, जितना है सब कुछ दे दो मेरे नाम पर और खुश होकर दिखा दो, खत्म मामला। <laughs> कभी कभी जो लोग मिलते हैं ना, कभी कहते कहते नहीं नहीं पैसे से खुशियां नहीं खरीद सकते, उनसे बोलो जितना जेब में सब इधर दे दो, फिर देखो नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि पैसा दे दिया तो दुख आ जाएगा। पैसा जाने से खुशी नहीं आती, पैसा आने से खुशी आती है। तो देवी कहती हैं कि प्यार की कलियां खिलेंगी और तुम तुम्हारे जीवन में एक नए परसेप्शन के साथ लाइफ में आगे बढ़ोगे, जहां न सिर्फ तुम्हारे अंदर एक इंडिपेंडेंसी की फीलिंग एक प्रायोरिटी के साथ में आएगी, क्योंकि अभी जो इंडिपेंडेंसी की फीलिंग आती है वो थोड़ी डामाडोल आ रही है। भले आप अपने जीवन में सफल हैं, जॉब कर रहे हैं, अच्छे पैसे कमा रहे हैं, लेकिन एक डामाडोल सिचुएशन मन में बनी है जिसे शायद आप किसी से नहीं कहते। तो देवी कहती हैं वो स्थिरता मिल जाएगी तुम्हें और आगे आने वाले समय के लिए आप अपने जीवन को बेहतर बना पाएंगे। लोगों की सोच आपके बारे में आपके कर्मों के अकॉर्डिंग परिवर्तित होगी और आपके फेवर में आ जाएगी। बस इतना ही इन्फॉर्मेशन है। तो पाइल नंबर थ्री ये थी आपकी आज की रीडिंग। आज की रीडिंग कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।